अस्सलाम वालेकुम, welcome to GuideVide. आज की हमारी वीडियो गवर्नमेंट की तरफ से ऑफ़र किए गए एक online internship प्रोग्राम के बारे में है। गवर्नमेंट पीटीआई के गवर्नमेंट ने जो है kamyab jawan के नाम से डिफरेंट स्कीम शुरू की हैं, तो इसमें से एक ये internship प्रोग्राम भी है। पहले ये फ़िज़िकल होता था, मगर कोरोना की वजह से अब इस बार ये इसको ऑनलाइन कंडक्ट कर रहे हैं, जिसका आपको जो है टेन थाउजेंड तक पर मंथ स्टीफंड मिलता है। तो वो स्टूडेंट्स जो फाइनल ईयर में हैं या जो है वो ग्रेजुएट हो चुके हैं, ठीक है, तो वो इसके लिए एलिजिबल हैं। इससे अगर आपकी आपका अगर आपका फाइनल सेमेस्टर नहीं है तो आप इस प्रोग्राम के लिए एलिजिबल नहीं हैं। तो ठीक है, सबसे पहले हम इसका एडवर्टाइजमेंट देखते हैं। ये इसका ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट है जिसमें इन्होंने सारी चीज़ें क्लियर कट आपको दी हुई हैं, ठीक है, कि online internship प्रोग्राम है, last date इसकी सेवनटीन मई है। kamyab jawan का जो गवर्नमेंट की तरफ से स्कीम है उसका ये एक पार्ट है। आ, और इसमें जो जो फील्ड्स के बंदे अप्लाई कर सकते हैं, marketing, finance, law, public administration, food technology, engineering, business, इन फील्ड्स के स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इन्होंने मेजर फील्ड्स दी हुई हैं, आपकी फील्ड अगर इससे रिलेट करती है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो हम इसके Online Apply की तरफ चलते हैं। आ, ये आप जैसी kamyab jawan dot G O V dot P K की वेबसाइट ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपके पास ये एडवर्टाइजमेंट पॉपअप की शक्ल में आ जाएगा, ठीक है। इसमें सारी डिटेल्स गिवन है और नीचे यहाँ पे अप्लाई फॉर internship का एक बटन है आपके पास। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने internship का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपसे यहाँ पे आपसे कुछ बेसिक चीज़ें मांगेंगे। अच्छा, इस फॉर्म के साथ आपने जो है तीन फाइल्स लाजमी अटैच करनी है। एक आपका फ़ोटोग्राफ फोटोग्राफ, दूसरा आपका सी एन आई सी को, और थर्ड आपकी आपकी जो डिग्री की ट्रांसक्रिप्ट है वो आपने इसके साथ अटैच करनी है। डिग्री यहाँ पे कंपलसरी नहीं है क्योंकि जो स्टूडेंट्स फाइनल ईयर में हैं वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकती हैं, तो उनके पास डिग्री नहीं होती तो वो अपनी जो फाइनल सेवन सेमेस्टर की ट्रांसक्रिप्ट है वो यहाँ पे अपलोड करेंगे, ठीक है। तो चलें शुरू करते हैं इस फॉर्म को कि इस फॉर्म को आप किस तरह फिल करेंगे। सबसे पहले आप अपने फुल नेम यहाँ पे देना है, ठीक है। फुल नेम के बाद आपने यहाँ पे एक मैसेज आपके पास आ रहा है कि नेम में आपने कोई स्पेशल करेक्टर यूज़ नहीं करना, ठीक है। मतलब हैश, एट द रेट, इस तरह कोई चीज़ यूज़ नहीं करनी, आपने सिर्फ अल्फ़ाबेट्स यूज़ करने हैं, आप नंबर भी यूज़ नहीं कर सकते। इसके बाद आपसे थर्टीन डिजिट का आईडी कार्ड नंबर मांग रहे हैं बग़ैर डैशेस के, ठीक है।
ठीक है। इसके बाद आपसे डेट ऑफ बर्थ मांग रहे हैं। डेट ऑफ बर्थ का फॉर्मेट आपको दिया हुआ है, पहले डेट फिर मंथ फिर ईयर। जैसे ही आप इस फील्ड में क्लिक करेंगे आपके पास एक कैलेंडर ओपन हो जाएगा। इसमें आप अपनी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करें। सबसे पहले आप ईयर सिलेक्ट करें, ईयर के बाद आप मंथ सिलेक्ट करें और फिर डेट सिलेक्ट कर लें, ठीक है। तो आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद आपने यहाँ पे ईमेल देना है प्रॉपर फॉर्मेट में। ईमेल की फील्ड भी कंपलसरी नहीं है। अच्छा, जिस जिस फील्ड के साथ ये रेड स्टेरिक लगा हुआ है ये आपने लाजमी फिल करनी है, जिसके साथ नहीं है वो ऑप्शनल है, ठीक है। तो आप यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस दे दें। ईमेल के बाद आपने अपना जेंडर सिलेक्ट करना है। जेंडर के बाद आपने मैटरनल स्टेटस सिलेक्ट करना है, आप शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा हैं। इसके बाद आपने रिलीजन सिलेक्ट करना है। रिलीजन के बाद आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर दे दें, ठीक है। मोबाइल नंबर के बाद जो है आप डिसेबिलिटी स्टेटस है, अगर आप डिसेबल हैं तो आप वो यहाँ से इसमें से सेलेक्ट कर लें, जो यहाँ पे मेंशन है अगर वो उसमें से कोई है तो आप वो सेलेक्ट कर लें, नहीं है तो आप अदर सेलेक्ट करके अदर सेलेक्ट करके छोड़ दें, ठीक है। नहीं है तो आप इसको नन कर दें। इसके बाद अपना डोमिसाइल सेलेक्ट करें, आपका डोमिसाइल किस प्रोविंस का है, ठीक है। प्रोविंस के बाद अच्छा आप प्रेजेंट प्रोविंस, किस प्रोविंस में जो है आप इस वक्त रह रहे हैं, ये इसमें दो ऑप्शंस हैं कि आपका डोमिसाइल किस प्रोविंस के और आप किस प्रोविंस में इस वक्त रह रहे हैं। इसके बाद आपका प्रेजेंट डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे आप फ़िलहाल आपकी रिहाइश है वो सिलेक्ट करें। इसके बाद आपसे प्रेजेंट तहसील पूछ रहे हैं कि आप प्रेजेंट करंटली किस तहसील में, इसमें आपने अपना परमानेंट तहसील नहीं लिखना, ठीक है, जो आपकी डोमिसाइल मेंशन होता है। करंटली आप जहाँ पे आपने वो एड्रेस यहाँ पे मेंशन। अक्सर लोग होते हैं जो एक डिस्ट्रिक्ट के होते हैं मगर जॉब की वजह से या एजुकेशन की वजह से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में रह रहे होते हैं, तो यहाँ पे आपने वो मेंशन करना है। यहाँ पे आपने अपना प्रेजेंट एड्रेस लिखना है, पूरा एड्रेस दे। मैं आपको फॉर्म फिल करने के लिए यहाँ पे सिर्फ पेशावर मेंशन कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आप अपना डिसिप्लिन सेलेक्ट करें, आपके पास कौन सी डिग्री है। ये इन्होंने मेजर फील्ड्स दी हुई हैं, अगर आपकी फील्ड इससे रिलेटेड है आप वो इसमें सेलेक्ट कर लें, ठीक है। मैं इंजीनियर सेलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं यूनिवर्सिटी का नाम दे रहा हूँ। यूनिवर्सिटी का आप वो नाम लिखें जो आपकी डिग्री या ट्रांसक्रिप्ट के ऊपर मेंशन हो, ठीक है। इसके बाद आप अपना रोल नंबर दें। अच्छा, आपके ट्रांसक्रिप्ट के ऊपर आपका रोल नंबर लिखा होता है, एक आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, एक आपका रोल नंबर होता है। अगर आपको रोल नंबर नहीं याद तो आप अपने ट्रांसक्रिप्ट के ऊपर देख लें। अगर रोल नंबर नहीं है, कुछ यूनिज में रजिस्ट्रेशन नंबर ही आपका रोल नंबर होता है, तो आप वो यहाँ पे मेंशन कर दें, ठीक है। इसके बाद आप अपनी जीपीए लिखें।
और जीपीए के बाद आप डिग्री का स्टेटस लिखें कि डिग्री आपकी फाइनल सेमेस्टर है या कंप्लीट है। अच्छा, अब यहाँ से आपसे डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं जो आपने यहाँ पे अपलोड करने हैं। डॉक्यूमेंट सबसे सेलेक्ट करें, उसके बाद आप C N I C select करें। मैं यहाँ पे एक डमी फाइल अपलोड करता हूँ, ठीक है। आपने यहाँ पे अपना C N I C upload करना है। इसके बाद अपना ट्रांसक्रिप्ट यहाँ पे अपलोड करें। मैं ट्रांसक्रिप्ट की जगह भी एक डमी फाइल अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आपके पास यहाँ पे एक प्रोसीड टू स्टेप टू का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह एक डिक्लेरेशन ओपन हो जाएगी, ठीक है। इसमें आपसे पूछ रही हैं कि जो आपने इन्फॉर्मेशन दी है वो ठीक है। आ, दूसरी जो है आप किसी क्रिमिनल, आपके ख़िलाफ़ कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। तीसरे यहाँ पे लिखा हुआ है कि फ़ाइनल सेमेस्टर और जिनकी ग्रेजुएशन पूरी हो गई है वो स्टूडेंट इसके लिए एलिजिबल हैं, और थर्ड के इनकम्प्लीट फॉर्म को ये एंटरटेन नहीं करेंगे। इसको I agree, इसको आप चेक करें और आप सबमिट के बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे, अगर कोई मिस्टेक नहीं होगी तो आपके पास इस तरह मैसेज आएगा कि आप का फॉर्म सबमिट हो गया है। शॉर्टलिस्टेड स्टूडेंट्स को ये लोग मैसेज भेजेंगे कि आप शॉर्टलिस्ट हो गए हैं, ठीक है। तो इससे मुतल्लिक अगर आपको कोई भी मसला हो तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी आपको इस वेबसाइट का लिंक भी कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा और इस एडवर्टाइजमेंट का लिंक भी आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।